नमस्कार, ABPLIVE देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सचिन वैद। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 जो कि इस समय बर्मिंघम में खेली जा रही है और भारतीय एथलीट्स लगातार अच्छा प्रदर्शन भी यहां पर कर रहे हैं। आज हम बात कर रहे हैं तेजस्विनी शंकर की, जिन्होंने भारत को एथलेटिक्स में मेंस लॉन्ग जंप में ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए तेजस्विन खुद हैं। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है तेजस्विन आपका ABPLIVE में। मैनी कंग्रेचुलेशंस टू यू, आपने देश को एथलेटिक्स के अंदर मेंस लॉन्ग जंप में ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है। मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि अगर हम बात करें अब तक के आपके सफ़र को लेकर के, तो 2018 में गोल्ड कोस्ट में अगर आपके परफॉर्मेंस को देखें तो आपने वहाँ पर्सनल बेस्ट स्कोर किया था, नंबर 6 स्थान पर आप रहे थे। और उसके बाद 2022 की अगर हम बात करें कॉमनवेल्थ गेम्स की, तो यहाँ पर भी आपने शानदार प्रदर्शन करते हुए देश को ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है और नंबर 3 स्थान पर आप रहे हैं। कैसे देखते हैं आप अपने इस प्रदर्शन को और कैसे देखते हैं आप अपनी इस जर्नी को, क्योंकि पिछले कुछ दिनों आपके लिए आसान बिल्कुल नहीं रहे थे। जिस तरीके से आपने यहाँ पर प्रवेश पाया, खास तौर पर कॉमनवेल्थ गेम्स में दिल्ली कोर्ट का ऑर्डर हमने देखा, जो ऑर्डर मिला उसके बाद फिर आप आगे आए और आप यहाँ पर पहुँचे, आप अपना गेम खेल के घर गए हैं। किस तरीके से आप अपनी इस जर्नी को देखते हैं, आप अपने इस प्रदर्शन को देखते हैं?
अच्छा ही है सर, मतलब सबसे इम्पोर्टेंट स्पोर्ट्स में हमें यही सिखाया जाता है कि आप कौन से सिचुएशन के साथ कैसे अडेप्ट करते हैं और अडेप्टेबिलिटी आपकी कितनी अच्छी है। और एक अच्छा खिलाड़ी वही होता है जो अपने चाहे जितनी भी एडवर्सिटी हो उसके साथ अडेप्ट कर पाए और उसे ओवरकम कर पाए। तो सबसे इंपॉर्टेंट मेरे लिए सबसे ज़्यादा मेडल से भी ज़्यादा बड़ी खुशी ये है कि शायद मैं अपनी एडवर्सिटी जो भी छोटी मोटी थी उसको मैं ओवरकम कर पाया और उसके साथ अडेप्ट कर पाया और उसे टैकल कर पाया। तो उससे ज़्यादा खुशी मेरे को, मुझे किसी भी बात की नहीं है। But at the same time जैसे आपने बोला गोल्ड कोस्ट में मैंने 224 करके मैं छठा आया था और यहाँ पे मैं 222 करके सेकंड, अ, थर्ड आया।
जी।
तो it, it really depends on the day and depends on the environment. तो उसका मतलब ये नहीं है कि मैंने गोल्ड कोस्ट में अच्छी परफॉर्मेंस की, यहाँ पे मैंने खराब परफॉर्मेंस की। तो बस वही है कि अब दिन के ऊपर होता है। और कभी-कभी स्पेशली जैसे मोनो-, मैंने बोला कि चैंपियनशिप मीट्स में एटमॉस्फेयर अलग होता है और लोग वहाँ पे मेडल लेने के लिए आते हैं रादर देन अपना पर्सनल बेस्ट करने के लिए।
जी।
तो खासकर हाई जंप और ऐसे इवेंट्स में आप देखते हैं कि लोग अक्सर पर्सनल बेस्ट कम करते हैं, लेकिन वो, वो टैक्टिकल जो होता है कि मिसेस नहीं होने चाहिए या फिर एक से दूस-, इस, इस बार में पास करके आप दूसरे में जंप करेंगे, ये सब चीजें आप ज्यादा देखने को मिलते हैं compare to your regular preparatory meets. तो वो शायद थोड़ा और नेल बाइटिंग होता है और ज्यादा एक्साइटिंग होता है चैंपियनशिप मीट्स में। और अनलेस आप मुताज बारशीम जैसे बहुत ही ज्यादा उस लेवल के हैं कि आप कंपटीशन को आउटराइट हरा सकें तो।
जी तेजस्विन, बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ जुड़े ABPLIVE में। मैनी कंग्रेचुलेशंस टू यू आपके ब्रॉन्ज मेडल के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी आप इसी तरह के प्रदर्शन को जारी रखें और देश के लिए और भी बहुत सारे मेडल्स लेकर के आए। ABPLIVE से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।